Hello dear students, Sirji tutorial school के इस ट्यूटोरियल में हम class 6 की Wind Chimes की जो बुक है उसका लेसन from Zlata's diary हम स्टडी कर रहे हैं। और ये एक रियल डायरी है और ज़्लाता आज भी जीवित हैं। जब वो 10 साल की थी और क्लास 5 में थी तब उन्हें ये डायरी दी गई थी ये बर्थडे गिफ्ट के रूप में। और 1991 से लेके 1993 के बीच में उन्होंने इसमें लिखा था। तब वो सराजेवो में रहती थी, बोस्निया हर्जेगोविना का वो इलाका था और वॉर टॉर्न इलाका था, क्योंकि उसके बाद ही 1992 से इसमें वॉर शुरू हो जाता है और 1995 तक वो चलता है। ये इथनिक वॉर था, मतलब डिफरेंट डिफरेंट इथनिसिटी के लोग रहते थे आपस में, अपने इंडिपेंडेंस के लिए लड़ रहे थे। तो पहले तो हम थोड़ा सा समझ लेते हैं मैप के जरिए जो कुछ यहाँ बताया गया है, है ना, कि जो युगोस्लाविया की यहाँ पे बात की गई जो कि ईस्ट यूरोपियन नेशन था और 1945 से 1992 के, मतलब वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद की बात है, क्योंकि जो युगोस्लाविया है वो तो 1929 में फॉर्म किया गया था और 1992 के बीच में जो वॉर 1992 से 1995 के बीच में चलता है, उसके बाद फिर युगोस्लाविया लगभग ख़त्म हो जाता है, नक्शे से आज आपको गायब मिलेगा। उसकी जगह आपको Bosnia Herzegovina, Croatia, Macedonia, Montenegro, Serbia, Slovenia ये मिलेंगे, क्योंकि इन्हीं से मिलकर मतलब 6 फेडरेटेड नेशंस से मिलकर बना था। हम मैप देखते हैं। देखिए ये यूरोप का मैप है और ये जो पोर्शन है, ये जो स्लोवेनिया है, यहाँ से लेके पूरा का पूरा जो है, ये पूरा पोर्शन जो है वो युगोस्लाविया का हुआ करता था, लेकिन अब युगोस्लाविया मैप से गायब है। इसके लिए आप देख रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट स्मॉलर स्टेट्स हैं। तो एक दूसरा मैप ले लेते हैं और ये देखिए यूरोप के इस हिस्से में हुआ करता था युगोस्लाविया। अब उस जगह आपको ये देखिए यहाँ पे जो बोस्निया हर्जेगोविना है, है ना, ये युगोस्लाविया हुआ करता था, इतना इलाका जो आप देख रहे हैं, है ना, ये अब मैप से गायब है, जो मैंने आपकी आप मैप में यहाँ दिखाया था। तो यहाँ पे आज जो डिफरेंट कंट्रीज़ अब हो गई हैं वो है, देखिए बोस्निया हर्जेगोविना में यहाँ पे ज़्लाता रहती थी, यहीं पर वो वार टॉर्न इलाके में रहते हुए अपनी डायरी में लिखती है चीज़ों को। तो बोस्निया हर्जेगोविना में लगभग क्रोएशिया के मतलब क्रोट्स रहते थे, सर्ब्स रहते थे और बोस्नियंस तो थे ही, और सर्ब की डोमिनेंस रहती थी। तो युद्ध इसलिए शुरू होता है यहाँ पे 1992 में कि बोस्निया हर्जेगोविना के क्षेत्र को अपने में मिला, जैसे क्रोट्स हैं वो क्रोएशिया मिलना चाहते थे, जो सर्ब्स हैं वो सर्बिया मिलना चाहते थे। तो ये वॉर शुरू होता है आपस में खींचतान के चक्कर में। और बाद में फिर 1994 में यूएनओ और नाटो की मदद से फिर 19 शुरुआत होती है। फिर 1995 में जाके बॉम्बिंग और तमाम तरह के मिलिट्री एक्शन के बाद फिर इसे सब मतलब सर्बिया चूँकि डोमिनेंट था तो वो सरेंडर करना पड़ता है इनको। फिर बोस्निया हर्जेगोविना ये अपना जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये फ्री घोषित किया जाता है और आज भी ये है। लेकिन यहाँ टेंशन आज भी बना रहता है क्योंकि यहाँ पे क्रोट्स हैं, सर्बियंस हैं, बोस्नियंस हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे जो लिखा गया है किस प्रकार से 1945 से 1992 के बीच में युगोस्लाविया रहता है, उसके बाद फिर युगोस्लाविया ख़त्म होता है। और ये 6 नेशन का यूनियन था जो यहाँ पे मैंने आपको बताया, सब अलग हो जाते हैं ना। देखिए ये है स्लोवेनिया है, ये क्रोएशिया है, बोस्निया हर्जेगोविना जहाँ पे वॉर होता है, सर्बिया है, मॉन्टेनिग्रो है, मैसेडोनिया है। हम्म, ये देखिए यहाँ पे। और जब ये अलग होते हैं तो काफ़ी वायलेंस देखने को मिलता है। जैसे इंडिया और पाकिस्तान जब अलग होते हैं, मतलब इंडिया से पाकिस्तान को कार्व आउट किया जाता है, तो कितना मतलब लाख लैक्स एंड पीपल्स और किल्ड रिलीजियस हेट्रेड की वजह से, वायलेंस बहुत देखने को मिलता है। और कोसोवो आज भी सर्बिया के अंतर्गत है, मतलब यहाँ पे देखिए यह है कोसोवो, ये सर्बिया के अंतर्गत है। पहले मोंटेनिग्रो भी था यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये मोंटेनिग्रो, लेकिन ये तो हो गया आज़ाद। कोसोवो आज भी फाइट करता है कि हमें इतना हिस्सा अलग कर दिया जाए हमारा। तो इस वॉर की वजह से सर्बियंस को, क्रोएशियंस को, बोस्नियन काफ़ी सफ़र करना पड़ता है, क्योंकि जो बोस्निया की जो टेरिटरी है सर्बियंस अपने मिलाना चाहते हैं, क्रोएशिया अपने मिला, जो मैंने आपको बताया था, तो काफ़ी नुकसान होता है। और जलथा जो है, इनका पूरा नाम था जलाता फिलिपोविक, फाइलोपोविक भी कह सकते हो। तो वो डायरी में लिखती थी। और आज भी ये क्षेत्र रिकवरिंग फ्रॉम those wounds. तो मेरे ख्याल से अब आपको थोड़ा सा पता चल गया। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि पहले 1970 में कैपिटल थी तो कैसे थी ना, भरी भरी अच्छी, उसके बाद वॉर के बाद ये बेकार हो जाती है एकदम से, और फिर से बसती है। यही तो हिस्ट्री है, उखड़ कर फिर से बसना। तो ये हैं जलता फ्लोविक, राइटर भी हैं, डॉक्यूमेंट्री फिल्म प्रोड्यूसर हैं, ह्यूमैनिटी के लिए भी काम करती हैं। 11 से 14 साल के बीच में उन्होंने लिखना शुरू किया, मतलब अपनी डायरी लिखी थी। फिर 1993 में वो यूएनओ और फ्रेंच की मदद से उन्हें उस टेरिटरी से निकाल लिया जाता है। पेरिस पहुंचती हैं जब जाके वो उनका पूरा परिवार राहत की सांस लेता है। तो चलिए अब हम आते हैं डायरेक्ट जो हमको पढ़ना है उस पर। डायरी में डेट वगैरह मेंशन की जाती है, तो यहाँ पे डेट मेंशन है डियर मिमी। आप सोच रहे होंगे ये मिमी कौन है, कहीं यहाँ मम्मी तो नहीं लिखा गया है, तो ऐसा नहीं है। देखिए एनी फ्रैंक के बारे में भी ये जानती थी क्योंकि उसने अपनी डायरी में मेंशन किया है। मैं आपको कुछ भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी इसमें देता रहूँगा। जैसे अब आप देखिए ये पोर्शन मैं ललिता की डायरी से ही दिखा रहा हूँ किस प्रकार से, यहाँ तो पढ़ूंगा तो टाइम लग जाएगा, खुद ही पढ़ लीजिए कि किस प्रकार से वो डिफरेंट नेम सोचती है। और एनी फ्रैंक का भी जिक्र उसने किया हुआ है कि वो अपनी डायरी को किटी कहती थी, तो मैं भी कोई ना कोई नाम दूंगी, फिर तमाम नाम वो अपने वहाँ लिखे हुए हैं। फिर अंत में वो सोचती है और डिसाइड करती है कि मिमी ठीक रहेगा, तो डियर मिमी मतलब डियर डायरी, उसकी प्यारी diary. It is not definite, ये तो तय है, पक्का है। There is no more school, अब कोई भी स्कूल खुलने वाला नहीं है। The war has interrupted, interrupted मतलब होता है कि कोई काम चल रहा हो तो उसमें रोक टोक कर देना, इंटरप्टेड मतलब स्टॉप्ड आवर लेसन्स, लेसन्स का मतलब हमारी पढ़ाई। क्लोज डाउन द स्कूल्स बंद हैं। Send children to cellars, cellars होते हैं मतलब जो बिल्डिंग में तहखाने या कोठरी का जो इलाका है वो है जहाँ पे सामान वामान भी लोग रखते हैं। इंस्टेड ऑफ क्लासरूम, तो क्लासरूम की जगह अब हमें कोठरियों में तहखानों में रहना पड़ेगा छुप कर, क्योंकि वॉर चल रहा है। They will give us the grades, वे दे का मतलब यहाँ पे स्कूल वाले ग्रेड्स दे देंगे, जैसे कोविड के समय में भी ऐसा ही था कि लोगों को घरों में रहना पड़ गया था ना, और फिर उसके बाद स्कूल में परीक्षाएं नहीं होती थी, उन्हें आगे प्रमोट कर दिया गया था। तो वही बात यहाँ पे है कि वो हमें ग्रेड्स दे देंगे। Got at the end of last term, तो फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म जो भी वहाँ का सिस्टम हो, तो लास्ट टर्म में हमें जो ग्रेड्स मिले थे उन्हीं ग्रेड्स को हमें दोबारा दे देंगे। और फिर हमें जो रिपोर्ट कार्ड मिलेगा उसमें लिखा रहेगा कि I have finished fifth grade, मैं पाँचवीं पास करके सिक्स में चली गई। जैसे मैंने बताया कि क्लास फाइव में थी तभी मिली थी डायरी उसको बर्थडे पर, और एनी फ्रैंक को भी मिला था उसके बर्थडे पर। एनी फ्रैंक तो नाजी का शिकार हो गई है ना, if you don't know then you must know, she died in Amsterdam camp में, लेकिन Zlata and her family survived, they were lucky, she was not lucky. Ciao मतलब good bye, see you later. तो इतना यहाँ दिया गया है क्योंकि छांट छांट के हिस्से दिए गए हैं, पूरी डायरी नहीं दी गई है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि how do you feel if your school decided to promote you one year without making you sit for examination. तो देखिए यह है कि हमारी website पे तो हमने इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ आंसर दिए हुए हैं। वैसे जो बच्चे पढ़ना लिखना नहीं पसंद करते वो तो बहुत फूल के कुप्पा हो जाएंगे, very good very good very good, क्योंकि मैंने देखा है कि कोविड के समय में अच्छे अच्छे अंक लेके पास हो गए ऐसे ऐसे बच्चे <laughs> जिनसे उम्मीद नहीं थी। लेकिन फिर भी examination is the best way to जज the preparation of an student. वो एग्जामिनेशन किसी भी फॉर्म में हो सकता है, तो लेना चाहिए एग्ज़ाम, लेकिन जब परिस्थितियाँ ऐसी बन जाती हैं तो भैया अवॉइड करना पड़ता है, क्योंकि एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन में आदमी की पर्सनालिटी भी डेवलप होती है, उसका मेंटल कैलिबर, उसकी memory, creativity, planning and how to deal with tense situations etcetera, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो एग्जामिनेशन तो होना चाहिए। तो भाई मैं होता तो मैं तो खुश ना होता, क्योंकि अगर हमें ग्रेड मिल के आगे बढ़ा भी दिया जाता तो हम ये नहीं कह सकते थे कि हमने अपनी मेहनत से पाया है उसको, और मेहनत का फल मीठा होता है, बिना मेहनत के कुछ बड़ी चीज़ मिल जाए तो उसकी क्या कदर है। डियर मिमी फिर किसी दूसरी डेट को लिखती है, डेट यहाँ मेंशन है, हाँ मेंशन है, है ना, फाइव जून नाइनटीन नाइनटी टू को। There has been no electricity for quite some time, पिछले कुछ समय से इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं आ रही है। We keep thinking about the food in the freezer, हम फ्रीजर में जो फूड रखा है हम उसके बारे में सोचते रहते हैं कि जब फ्रीजर चलेगा नहीं तो फूड तो खत्म हो जा, मतलब बर्बाद हो जाएगा। There is not much left as it is, मतलब ज़्यादा कुछ बचा भी नहीं है। एज इट इज़ ये का फ्रेज आईडियम आप कह सकते हो, जिसका मतलब होता है कि because of this present and current situation, है ना। हिंदी में कह सकते हो कि जैसा कि लगता है बहुत कुछ बचा भी नहीं है, क्योंकि आगे चल के वार टॉर्न कंट्री में हमें फूड मिलना मुश्किल हो सकता है। तो यहाँ पर लिखा कि as it is as the situation is, है ना, ऑलरेडी बहुत कुछ बचा भी नहीं हमारे पास। It would be a pity for all of it to go bad. Go bad का मतलब होता है कि जो उसमें रखा हुआ है, क्योंकि देखिए वेजिटेबल से सब कुछ है तो एक टाइम के बाद वो ख़राब भी होंगी, तो उसके बारे में लिखा गया है कि इट वुड बी पिटी, मतलब अच्छा नहीं लगेगा हमें, यानी हमारे बेचारों जैसी हालत है कि जब ये जो चीज़ें फूड रखा है वो ख़राब होगा तो it would be a pity, we feel sorry for that. There is meat and vegetables and fruit, how can we save it, है ना, इतना कुछ है तो हम कैसे बचा सकते हैं। Daddy found an old wood burning stove, तो जबकि सेलर में है, हम्म, तो वो लकड़ी से चलने वाला एक स्टोव उन्होंने ढूंढ निकाला। स्टोव मतलब जो जलाकर जिस पर खाना पकाया जा सकता है, जैसे गैस स्टोव।
एटिक, एटिक मतलब अटारी ऊपर। It is so old it looks funny, इतना पुराना एक बड़ा अजीब सा लगता है। मतलब वो अब वो लड़की ने जनरली इस्तेमाल नहीं होता उसके किचन में, अब चूँकि मजबूरी में करना पड़ रहा है, है ना, तो unusual and make you laugh etcetera, मतलब बड़ा अजीब सा था। In the cellar we found some wood, और वहाँ हमें लकड़ियाँ भी मिल गई कुछ सेलर में। Put the stove outside in the yard में हमने बाहर निकाल के उसको रखा, लेट इट जलाया, and trying to save the food from the refrigerator. तो रेफ्रिजरेटर में चूँकि रेफ्रिजरेटर चल नहीं रहा था, हम फूड को गर्म करके बचाने की कोशिश कर रहे हैं। वी कुक्ड एवरीथिंग, हमने सब कुछ पकाया। And joining forces with the bobbers, joining forces मतलब होता है कि एकजुट होकर मिलकर इकट्ठा होकर हमने उसे इंजॉय किया पका के सब कुछ बॉबर्स के साथ। बॉबर्स उनके पड़ोसी थे और जब वॉर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है तो बॉबर्स के सेलर में ही ये लोग शरण लेते हैं, है ना। एक कम्युनिटी और बॉन्ड भी यहाँ देखने को मिलता है। मैं यहाँ पे एक एक्सेप्ट दे रहा हूँ, आप इसमें पढ़ सकते हैं किस प्रकार से इसको पढ़ने के बाद आप देखेंगे कि किस प्रकार से पड़ोसी आपस में एक दूसरे को जितना हो सकता था मदद करने की, पूल देयर रिसोर्सेज करके मदद करने की कोशिश करते थे। जिसके पास जो भी हो सकता था वो उस तरह से आगे आकर एक दूसरे को संभाल रहा था। और जो बॉबर्स की जो दो बेटियाँ होती हैं उस फैमिली में ना, उनसे दोस्ती भी अच्छी खासी होती है इसकी, हो जाती है जलाते की। देयर वाज चिकन स्क्विड, ये होता है एक समुद्र का है, खाते हैं लोग, क्रीचर है। चेरी स्ट्रूडल, स्ट्रूडल मतलब आप केक कह सकते हो या मालपुआ जिसे हम कहते हैं, meat and potato pies etcetera, all sorts of thing, तरह तरह की चीज़ें हैं। इट्स अ पिटी, लेकिन फिर भी बड़े दुख की बात है कि though that we had to eat everything so quickly, हमें सब कुछ बड़ी जल्दी जल्दी खाना पड़ रहा था क्विकली, क्योंकि वो चीज़ें ख़राब ना हो जाए तो हमने पका पका के ख़राब होने से बचाते थे और फिर खा लेते थे। तो वी ए इवन ओवर एट, और हमने तो लगता है कि हमने ओवर ईटिंग भी कर ली थी। We had a meat stroke, जैसे हीट स्ट्रोक होता है ना कि अचानक आपके शरीर में लू लग जाना and a person can die also, तो आघात लगना है ना, अचानक फोर्स शरीर पे किसी चीज़ का आना और शरीर उसे बर्दाश्त ना कर पाए। तो ये मजाक में लिखा उसने कि मीट स्ट्रोक तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं कि मीट खाने से मीट स्ट्रोक हो जाएगा, मतलब हम इतना खा लिया इतना खा लिया कि हमें लगता है कि अब हम बीमार पड़ गए। We wash down our refrigerator and freezers, हमने रेफ्रिजरेटर्स को फ्रीजर्स को धोया, हो सकता है उसमें से भोजन सब निकाल के ख़त्म कर दिया हो। Who knows when we will be able to cook like this again, पता नहीं फिर कभी हम इस तरह से पका पाएँ कभी ना पका पाएँ, है ना, आगे फूड मिले ना मिले क्योंकि वॉर चल रहा है। Food is becoming a big problem in Sarajevo. Sarajevo में बुक जो फूड है बिग प्रॉब्लम है क्योंकि आसानी से मिल नहीं रहा। भाई देखिए युद्ध में सामान्य स्थितियाँ तो होती नहीं है, नॉर्मल सिचुएशन तो होती नहीं है। There is nothing to buy, खरीदने के लिए भी कुछ नहीं है। Even and even coffee is becoming a problem for grown ups. Grown ups मतलब बड़े लोग, एडल्ट लोग थे फैमिली में, तो कॉफ़ी भी एक प्रॉब्लम बनती जा रही है क्योंकि कॉफ़ी वो पीना पसंद करते हैं और कॉफ़ी ईजिली अवेलेबल नहीं है।
अब फिर पकाने के लिए उसको भाई स्टोव वगैरह चाहिए। द लास्ट रिजर्व्स, मतलब आखिर में जो हमारे पास कुछ बचा हुआ था, रिजर्व था, आर बीइंग यूज्ड अप, उसे हमने कंज्यूम कर लिया, इस्तेमाल कर लिया, खा पी लिया। God are we going to go hungry to boot, तो कहते हैं ईश्वर क्या हम लोग भूखे मरेंगे। और टू बूट, देखिए बूट जो है वो हम जब कोई को बोलते हैं तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा जोड़ देते हैं, है ना, कि क्या हमें ऐसा भी करना पड़ेगा, यानी हम भूखों भी मरेंगे, ऐसा भी होगा। ये है in addition you say something. अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि can you think of a time when something you usually enjoy become cause of pain और सैडनेस। हाँ होता है, सबके जीवन में आ जाता है कि जो चीज़ हमारे इंजॉयमेंट की वजह होती है कभी कभी वो पेन भी बन जाती है, क्योंकि यहाँ पे लोग खूब खा रहे हैं ना, खूब खा रहे हैं, ओवर ईटिंग वगैरह हो गई है, तो पेन ही पेन ही बन गया एक प्रकार से। तो dear Mimi, since I am in the house all the time, अब मुझे घर में ही रहना पड़ता है। I watch the world through the window, तो मैं खिड़की से बाहर झांकती हूँ तो दुनिया मुझे खिड़की के बाहर जो कुछ है नज़र आती है, just a piece of the world. और मुझे पीस ऑफ द वर्ल्ड मतलब दुनिया का सिर्फ छोटा सा हिस्सा नज़र आता है। भाई जब आप खिड़की से झाँक के देखोगे है ना, तो आपको उतना ही नज़र आएगा जितना आप देख सकते हो। तो वही है। There are lots of beautiful pedigree dogs. Pedigree dogs यहाँ पे दिया गया है, मतलब अच्छी नस्ल के कुत्ते, मतलब जिनकी नस्ल हमें पता होती है, जैसे ब्रांडेड चीज़ें होती हैं कि किस कंपनी की बनी है। हम्म, और मार्केट में ऐसी बहुत सी चीज़ें बिकती हैं जिनका पता ही नहीं होता किस कंपनी ने बनाया है। तो यहाँ देख लीजिए आप, ऐसे डॉग, ऐसी फैमिली के dog that recorded for a long time and considered to be of very good breed, है ना। तो वो रोमिंग मतलब स्ट्रीट्स में टहल रहे हैं, घूम रहे हैं यहाँ वहाँ। Their owners probably had to let them, let them मतलब जाने देना, तो शायद उनके जो मालिक वगैरह उन्होंने जाने दिया, मतलब छोड़ दिया उनको एक प्रकार से, because they could not feed them, कि शायद इसलिए छोड़ दिया होगा कि जाओ टहलो घूमो आज़ाद हो, क्योंकि उन्हें खिला नहीं सकते थे, feed them any more, any more मतलब और आगे आगे उनके पास ऐसा कुछ नहीं था जिससे वो डॉग्स को खिला पिला सकें। सैड, बड़े दुख की बात है। Yesterday I watched a cocker spaniel, ये भी है एक डॉग की variety, cross the bridge, bridge के ब्रिज को क्रॉस कर रहा था, not knowing which way to go, और वहाँ जाने के बाद उसे पता नहीं चल रहा था किस रास्ते पे जाना है, क्योंकि देखिए वो घर के मालिक के आसपास रहता था, अब उसे खुला छोड़ दिया गया तो उसे रास्तों का नहीं पता चल रहा है। ही वाज लॉस्ट, ऐसा लगता है जैसे वो गुम हो गया था, पता नहीं था which way to go. He wanted to go forward, वो आगे बढ़ना चाहता था लेकिन वो सस्पेक्टेड था कि कहाँ जाऊँगा। बट then he stop, लेकिन फिर रुक गया, turn around and look back, तो मुड़कर उसने पीछे देखा। कुत्तों को अक्सर छोड़ दीजिए तुरंत आगे भागते हैं, लेकिन पीछे अपने मालिक को जरूर देखते हैं। He was probably looking for a master, शायद वो अपने मास्टर को देखना चाहता था, पर मास्टर तो गायब था। Who knows whether his master is still alive, कौन जानता है कि उसका मास्टर जिंदा है या मर गया। ये यहाँ देखिए कई चीज़ें सोचने वाली बात है, मैं तो यहाँ से ही पढ़ा दे रहा हूँ। इवन एनिमल सफ़र मोर, यहाँ तक कि यहाँ पे एनिमल्स भी यहाँ पे सफ़र करते हैं, उन्हें भी झेलना पड़ रहा है। चाओ जलता, डियर मिमी मतलब diary, mummy is carrying home the water, तो अब वो मम्मी के बारे में बता रही है कि मम्मी घर में पानी ला रही हैं। It is hard on her, hard on her मतलब it is very difficult for her, but she has to do it, लेकिन उसे करना है, माँ को करना है। The water has not come back on, क्योंकि पानी आ नहीं रहा है नलों में, नॉर हैज़ द इलेक्ट्रिसिटी, बिजली भी नहीं आ रही है।
I did not tell you Mimi, अरे मिमी मैंने तो तुम्हें बताया नहीं, बट आई हैव फॉरगटन, मैं तो भूल ही गई हूँ। What is like to have water pouring, pouring मतलब पानी उमड़ उमड़ के नलकों से आना, और टैप तो नलके को खोलने के बाद जब पानी आता है तो कितना अच्छा लगता है, वो सब तो मैं भूल ही गई हूँ कि नलके से भी पानी आता है। मतलब ये सब सिचुएशंस हैं कि बाहर से ही पानी लाना पड़ रहा है, ना इलेक्ट्रिसिटी है ना नलों में पानी है। What it's like to shower, और शावर जब हम खोल देते हैं ऊपर से तो पानी शावर के रूप में आता है, तो नहाने में कितना अच्छा लगता है ना हमको। तो शावर तो समझो मैं भूल ही गई हूँ कि शावर होता क्या है। वी यूज़ ए जग, अब तो हम जग से नहाते हैं। अरे भाई गरीब लोग की भी तो ज़िंदगी होती है, शावर क्या सबके घर में होता है क्या? Jug has replace the shower, अब जग ने शावर की जगह ले ली है। हम्म, होता है, चलता है, ये तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, काम चलाओ। वी वॉश डिशेज, हम थालियों को धोते हैं, कपड़े धोते हैं, जैसे मिडिल एजेस में होता था। दरअसल ये बहुत गरीब परिवार नहीं था, इनके यहाँ लोग काम करने वाले होते होंगे, अब इन्हें अपने हाथ से करना पड़ रहा है। This war is taking us back to old and time, ऐसा लगता है कि हमें ये जो वॉर है हमें पुराने समय में घसीट ले रहा है, ओल्डन टाइम्स। ओल्डन टाइम्स का मतलब होता है कि इतनी टेक्निक, इतनी मशीन्स नहीं थी, लोग हाथों से काम किया करते थे। एंड वी टेक इट, वैसे भी वॉर जो होता है इट रियली ये हमें कई साल पीछे ढकेल देता है, इकोनॉमी को बर्बाद करता है ना, ह्यूमैनिटी को बर्बाद करता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो डायरी में उसने लिखी हैं, यहाँ बीच बीच में मैं आपको दिखाता रहता हूँ। जैसे ये हिस्सा आप पढ़िए जहाँ पर उसने नीना की डेथ की बात कही है, आप पढ़ेंगे तो आप फील करेंगे। सो यू मस्ट रीड जो मैं आपको बीच बीच में दे रहा हूँ, आप वीडियो रोक के इनको पढ़ सकते हैं। अब ये है dear Mimi, Wednesday 21 October 1992। Today is daddy's birthday. आज डैडी का birthday. I gave him a kiss, मैंने उन्हें प्यार किया, हैप्पी बर्थडे कहा daddy. We made little sweets a la Mirna. अला मतलब होता है की तरह से, मतलब इन द सेम मैनर जैसे कि मिर्ना को बनाया जाता है उस तरह से हमने तैयार किया था स्वीट्स को। इटालियन वर्ड्स हैं, तो मिर्ना जैसे तैयार किया जाता है। मैंने ज़्यादा ढूंढा, मुझे ज़्यादा मिला नहीं, डिशेस तो बनती है, मतलब इमेजेस तो मिली मिर्ना की। एला का लेकिन मतलब ये होता है कि जैसे ये तैयार किया जाता है वैसे हमने इसी अकॉर्डिंग इसको तैयार किया। And now let me explain something to you. अच्छा अब मैं कुछ आपको बताती हूँ। मी एज यू नो, मिमी मतलब डायरी, डायरी तुम जानते हो, confide in you every day. वैसे भी जो डायरी लिखते हैं अगर वो पर्सनल डायरी है तो जल्दी किसी को पढ़ने नहीं देते, उसमें वो सारी चीज़ें लिखते हैं जो शायद वो किसी को बता ना सकते हो। एज यू नो, तुम्हें पता है, I confide in you every day. Confide का मतलब, कन्फाइड के साथ यहाँ पे इन प्रपोजिशंस आते हैं। इसका मतलब होता है कि अपनी ऐसी गुप्त बातें भी मैं तुम्हें बता देती हूँ, सीक्रेट्स जो मैं किसी दूसरे से शेयर नहीं कर सकती। कुछ लोग तो डायरी इसीलिए लिखते ही हैं, डायरी लिखने पर उन्हें बड़ी राहत महसूस होती है कि किसी से मैं अपनी बातें कर पा रहा हूँ, कर पा रही हूँ, खासकर ladies. You every day almost, almost मतलब लगभग लगभग, मतलब डायरी में भी ऐसी कुछ बातें हैं कि वो पूरी नहीं बताती, क्योंकि उसने लिखा है कि मैं तुमसे हर बात शेयर करती हूँ, लगभग लगभग <laughs> पूरी नहीं। वेल, खैर, you know the summer school in our community centre, तुम्हें याद है कम्युनिटी सेंटर में हमारे समर स्कूल्स चलते थे, मतलब जब वेकेशन होती थी तो उस समय कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह कराई जाती होंगी समर कैंप जैसे। We had a wonderful time together there, हम लोग कितना अच्छा वक्त वहाँ पे बिताते थे। तो वो डायरी लिखती थी उस वक्त।
और वॉर नहीं था, वॉर तो उसकी कुछ दिन बाद ही स्टार्ट होता है 1992 में। डायरी इसको 1991 में मिलती है, लिखना स्टार्ट करती है। तो we had a wonderful time का मतलब अपने मित्रों के साथ, और डायरी भी तो थी। डिड सम एक्टिंग, एक्टिंग किया करते थे, रिसाइटिंग करते थे, मतलब हम लोग पोएम रिसाइट करते थे। और सबसे बढ़िया मस्त best of all some writing लिखते भी थे। अब चूंकि देखिए इसे राइटिंग तो अच्छी लगती होगी ना, डायरी लिख रही है। It was all so nice, कितना बढ़िया टाइम था। अनटिल दैट हॉरिबल भयंकर सेल, मतलब वो जो बॉम्बिंग थी, किल्ड ऑफ फ्रेंड एल्डिन। मैंने जो नीना वाला था वो मैंने आपको बताया था, ये एल्डिन की डेथ की बात हो रही है। वो वो कितना अच्छा समय था तब तक जब तक कि शेलिंग नहीं स्टार्ट हुई। नीना 11 ईयर की थी। एल्डिन के बारे में तो मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है। Maja still working with a teacher, Irina या इरीना आप कह सकते हो, विडोविक। तो वो अभी भी अपने टीचर के साथ इंगेज्ड है, मतलब कुछ ना कुछ वर्क करती रहती है अभी भी इस टाइम में भी। माजा जो है वो बॉबर फैमिली की, जिनके साथ उन्होंने अपना वो एंजॉय किया था ना खाना पीना, तो उनकी बेटी है। माजा जो है ये जो बॉबर फैमिली थी जिसका हमने जिक्र किया था ना, उनकी बेटी थी। शुरू में जब सेलिंग स्टार्ट होती है तो बॉबर की दीवार को फांद करके वो उन्हीं के शेल में जाना चाहते थे, पर वो जा नहीं पाते, तो अपने सेल में रहते हैं वो सेलर में। एंड द अदर डे, मतलब अगले दिन या किसी दिन की बात हो रही है, माजा माजा उसे पूछती है, do you keep a diary, क्या तुम डायरी रखती हो? फीफा, माई निक नेम, फीफा जो है ये जलता का निक नेम था। आई से यस, मैंने कहा हाँ रखती हूँ। तो माजा ने कहा is it full of your own secrets, क्या तुम अपने इसमें सीक्रेट्स ही लिखती हो या वॉर के बारे में लिखती हो? मैंने कहा ना, अब तो ये इसमें वॉर के बारे में लिखती हूँ, मतलब पहले तो सीक्रेट लिखा करती थी जब नॉर्मल थी situation. FIFA you are terrific, terrific मतलब यू वंडरफुल, एक्सलेंट, ग्रेट, तुम ज़बरदस्त हो वाकई में। She said that because they want to publish. अब यहाँ हम डिस्कस कर सकते हैं कि ऐसा क्यों कहती है, but let me proceed ahead. She said that because they want to publish, उसने कहा, मतलब माजा ने कहा कि शी सेड दैट, उसने ये कहा कि यू आर टेरिफिक। टेरिफिक का मतलब ये है कि यहाँ पे अब कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं, बिकॉज, या हम कह सकते हैं बहुत बढ़िया FIFA, that because they want to publish a child, क्योंकि वो एक, एक चाइल्ड की डायरी को पब्लिश करना चाहते हैं, and it just might be mine, और ये शायद मेरी ही डायरी हो सकती है, उसने कहा था। मतलब ऐसा सुनने में मिला है कि एक बच्चे की डायरी पब्लिश होगी तो वो इसे शेयर करती है जलता से कि किसी बच्चे की डायरी पब्लिश करने की बात हो रही है, तो ये सोचती है कि, या वो कहती भी है कि शायद ये डायरी जलता तुम्हारी होगी, जिसका मतलब है यू मिमी, मतलब जिसका <laughs> मतलब यू कहती है कि क्योंकि डायरी से वो बात कर रही है, डायरी में लिख रही है, और जानती है इसका मतलब क्या होगा, मिम्मी तुम्हारी बात हो रही है, तुम्हें पब्लिश किया जाएगा, तुम्हें लोग जानेंगे। And so I copied part of you, इसलिए मैंने तुम्हारी, मतलब मिमी तुम्हारे में से मैंने कुछ चीज़ें कॉपी कर ली और किसी दूसरे नोटबुक में पता चला ये चली गई मेरी डायरी, तो फिर आ, कई चीज़ें ऐसी हैं जो मैं मिस करूँगी जो मैंने इसमें लिखी थी। आ, तो एंड यू मिमी, और तुम Mimi went to the city assembly to be read, और तुम तो सिटी असेंबली में रेड रीड करने के लिए पहुंच गई। दरअसल सिटी असेंबली में जो मतलब जो वहाँ की जो म्यूनिसिपैलिटी होगी, वहाँ का जो हॉल होगा, वहाँ इस डायरी को थोड़ा सा वहाँ पे पढ़ते हैं लोग। And I have just heard, और मैंने अभी अभी सुना है, मतलब कुछ ही पहले कि Mimi that you are going to be publish, अब तुम्हें पब्लिश किया जाएगा। You are coming out for the UNICEF week super, और तुम यूनिसेफ वीक में तुम्हें पढ़ा जाएगा और हो सकता है उसके बाद तुम्हें पब्लिश किया जाए पब्लिकली। तो कमिंग आउट का मतलब होता है कि you are going to be read for the first time in public, appearing for the first time in public, तुम लोगों के सामने आओगी। दरअसल यूनिसेफ वीक मनाता रहता है, डिफरेंट डिफरेंट ना, सप्ताह मनाता रहता है, कंट्रीज़ बनाती रहती हैं, स्टेट्स बनाते रहते हैं। तो ये इसके जो शुरू में 45 पेजेस जो हैं वो पब्लिश करके, मतलब वो प्रिंट करके ले जाके यूनिसेफ में वीक में वहाँ पे पढ़े, उसको पढ़ा जाता है। और ये जलता जो है वहाँ पे स्पीच वगैरह भी देती है, वो डायरी में लिखती भी है सब कुछ। लोग काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं इसको, तो बहुत खुश होती है यहाँ पे। And now super good news, और अब तो और भी बढ़िया news, the electricity is back on, electricity आ गई है। But it is 1745 now, it is gone, और सत्रह पैंतालीस हुए, अभी पाँच पैंतालीस हुए हैं और चली भी गई। Samara says it will come back on, Samara कहती है कि वो आ जाएगी वापस। लेट्स होप सो, उम्मीद करते हैं, उम्मीद पे दुनिया कायम है। चाओ। तो ये सब उनके पड़ोस वालियाँ ही हैं समारा, क्योंकि जो माजा होती है ना, उसकी जो बहन होती है वो बोजाना होती है। तो ये मैंने आपको अपने अपने ढंग से जल्दी जल्दी करके बताया कि वीडियो थोड़ा सा छोटा बने, और मैंने ये भी बता दिया कि किस सिचुएशन में फंसी हुई थी, है ना। और 1993 में जब इसकी डायरी इसी अक्टूबर में ही 1992 में ही वो यूनिसेफ वीक में जब पढ़ी जाती है, बाद में फिर से जो फ्रेंच पब्लिशर पब्लिश करते हैं आगे चल के, तो वो एक सेलिब्रिटी तो बनती ही बनती है, तो फिर उसे वहाँ से छुपा के निकाला जाता है। तो क्लास होती तो हम लोग काफ़ी कुछ डिस्कशन इस पर करते हैं ना, वॉर रिलेटेड तमाम तरह की चीज़ें। इनके क्वेश्चन आंसर्स आपको हमारी website पे मिल जाएंगे, नहीं तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे जो यहाँ पे हमने स्क्रीन पे आपको दे देते हैं, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपको पूरा का पूरा सपोर्ट करेंगे। हमसे लोग कांटेक्ट करते हैं, हम उनकी हेल्प करते हैं। तो इस ट्यूटोरियल को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले ट्यूटोरियल फिर हम किसी लेसन या किसी पोइट्री के साथ होंगे साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।